अधरेग यह 240, लोकी 20, तोरी 30, बेगन 30 रुपे किलो, मिर्ची चल रही 40 रुपे किलो, टमाटर तो यही आ रहा है, 2000 रुपे क्रेट आ रहा है सबजियों के दाम इंदरों आस्मान चुरहे हैं, जिसमें से टमाटर तो शतक मार चुका है कहीं पर 120 रुपे किलो भी करा है, तो कहीं 150 के पार हो चुका है ऐसे में इस महंगाई का असर जनता की जेब पर कितना पढ़ रहा है, इसको जानने के लिए हम दिल्ली के सबसी मार्केट्स में चलेंगे और ये भी जानेंगे कि होल सेलर्स किसानों से सबजिया खरीद कर किस रेट में मंडियां पहुचा रहा है किसान का तो जो पर्चा बन गया वो पैसे चले गए पहले तो मैं दो दब गिलो ले जाती थी 25 था अभी तो मैंने लिया ही नहीं बेटे सबजी इतना महंगा हो गया है कि इसको एफोर्ड करना पॉसिबल नहीं है अगर मैं गवर्मेंट सर्वेंट हो करके सबजी एफोर्ड नहीं कर सकता तो आप उनका सोचे जो 25 से 30 जार रुपर महीना कमाते हैं और उसका रेंट के मकान में रहते है और यहां दिन भार बैटो रात दिन एक करना पड़ता है रात में मंडी जाओ फिर दिन भार यहां बैटो चैन से सोवा भी नहीं फिर भी इतना तकलीफ है कि मत पूछों क्या महांगा नहीं हुआ यह पूछी सब्चीज महांगाई हो गया है दो दिन पहले लाए मडर 20 रुपे 22 रुपे आज रहे हैं 42 रिपाटे किलो कल का डेट में 4000 रुपी नुक्सान होगा है एक क्रेट में 25 लो टमाट रहा था तो उसमें 5 लो टमाटे खराब निकल लिया था बीकरा है उसमें चिटाई करके सो रूपे के तो बेसते ही हैं वो तो उनको भी यह नहीं कि पूरा हो रहा है रोज के करना पड़ता है इसका फैदा किसी को नहीं मिला है पोलिटिकल इसूद एक अलग चीज है लेकिन पोलिटिकल पाटिया स्रफ हमें उल्लू बनाती है अल्टिमेटली सफर हमें ही करना पड़ता है हमने इतना गंदा माहोल नहीं देखा जितना हम पिछले जो है टाइम से फीस कर रहे हैं बहुत मुश्किल है सफर करना पड़ेगा ना जैसे चार डालते थे तो दो डालेंगे दो डालेंगे तो एक खट्ट और ही उसकर लेंगे दाल लेंगे पड़े आप फेर फिर इस महें अपने आपको फिनलो है यह तो बात रही डिनली के सब्सी अपर एस कि जहां पर यहां इंह you कि सभी उत रहा है और हमने बाथ की दुकानदारों से जो सब्सीजब हैं व면 कितने रुपए में सब्सियां इसके अलाब अब हम चलेंगे दिल्श स्टे गाउ जेवर में और जानेंगे कि वहाँ पर किसाणों का क्या हाल है वो उनको किitना नफ़ा हो रहा है कि हैं पूरा सरकार की नाकामी है उत्पादक को पैसा नहीं मिलता है रही है बीच में पैसा पूरा का पूरा यह जा रहा है पादक करता है तो उसे कोई सबस्री नहीं है कोई हेल्प नहीं है सरकार की केवल पादक को और उपभुकता को टेक्स देने से मतलब है सरकार की इनको कोई भी इनके लिए कोजी मेदारी नहीं है तर्माटर की दरसल क्या है कि इसमें रेशियो पूरा जितनी लागात लगती है उसे हिसाब से मार्कीट से पैसा मिल नहीं पाता है उसका एक तो पेस्टिसाइज बहुत महंगे हो रहे हैं पेस्टिसाइज का कोश्ट बहुत आती है लेवर चार्ज बहुत जादा आता है और फिर जब सीजन पेस यहां पे बहुत ज्यादा टमाटर हो जाता है नासिक से महालाष्ट से बहुत टमाटर आ जाता है तो उसकी कोश्ट प्रोपर में नहीं पाती है को एक रुपे-दो रुपे किलो मंडी में जाता है तो उसके हिसाब से उसका तोड़ाई का भी खर्चा ही निकलता है इस हिसाब से उसमें कुछ बेनिफिट है नहीं आप रखने में आगे इसलिए उसकी क्रॉप बंद कर रखिए लागा तो कोई लिमिटी नहीं हो सी दवाई अगर रोग आगया तो उसमें दवाई लगानी लगानी है हाद दस में दिन पंदे में दवाई लगती उसमें एक दवाई कम से कम एक एकड़ में लग जादा भी नहीं सो तीन हजार के करीब पड़ देती है वो दवाई लगानी उसमें फिर बाइस हो जाए तो फिर वो खता में अब दोनों ही कड़ी जो है बेकार हो चुकी है वो बहुकता तो कि तो जेव खाली होगी ज्याद पैसा कमा लेते हैं जो पॉली हाउस में टमाटर होता है पॉली हाउस का चलेगा अब आप सीजन टमाटर चलेगा जो पॉली हाउस लगाएंगे उनमें चलता रहेगा पॉली हाउस वाले ले जाएंगे पैसा बीच का किसान को तो उसकी लागात का आधा भी मुले नहीं मिल पाता है सरकार जिसे कहती है कि हमें ये काम नहीं करना उसी को ज्यादा करती है सरकार ने कहा कि हम बिचोलियों को खतम करेंगी जब कि टोटल विवाग में बिचोलिया ही पैसा कमा रहा है सरसों का तेल ले लिजेए सरसों कहीं बिखती है तेल कहा proposal है बिचो लिया पर पाशा गया किसान लागात लगाई पूरा अपना ट्रौफ जब पूरा उसका पलुप आजाती है तो ट्रौफ चलो घॉ जा राता उसने क्या किया अपना उसको जाड के दूसरी फ़सल के मैं सोचा अब सब किसानों ने जब रेट नहीं मिल रहा है तो एक साथ से कि उसको अपनी फसल को जाड लिया उजाडने के बाद एक दम से फिर बारिस आ गई बाकी बचा हुआ भी खतम हो गया ट्रमाटर इस कारण एक साथ रेट बढ़ गया है उसका देखो किसान को सबसे प बोगता के लिए अपना ठीक ठाक सबजी देने के लिए खुसी-खुसी काम करेगा लेकिन किसान को तो दो रुपे के लो एक रुपे के लो अभी भाई बता रहा था कि 1800 रुपे और जेव से देखे आया है मंडी में कहां से बोएगा फिर वो किसान के लिए बिलकुल खोकल बना बैठा है बजार